NDA में सीट बंटवारे के बाद chirag paswan की पहली प्रतिक्रिया सामने आई, जिसमें chirag paswan ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को धन्यवाद दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर chirag paswan ने कहा है कि बीजेपी कुर्बानी देती रही है और इस बार भी बड़े लक्ष्य को हासिल करने के लिए भाजपा और NDA गठबंधन के सहयोगी दलों ने अपनी छोटी मोटी कुर्बानियां दी है। chirag paswan ने क्या कुछ कहा है, पहले वो बयान हम आपको बता देते हैं। बिहार में NDA के सीट बंटवारे के बाद लोजपा रामविलास पासवान के राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan का जो पहला रिएक्शन सामने आया, उसमें उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का हम आभार जताते हैं, जिन्होंने मुझे, मेरी पार्टी और रामविलास पासवान को लेकर जो चिंता की है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। chirag paswan आगे लिखते हैं कि गठबंधन में जो पांच सीटें उन्हें मिली है, ये सीटें ये बताता है कि उनका सम्मान किस तरीके से सहयोगी दलों ने किया है। मुख्यमंत्री nitishkumar, उपेंद्र कुशवाहा, जीतन राम मांझी को लेकर भी chirag paswan ने आभार प्रकट किया और उन्होंने कहा है कि उनको पांच सीटें दिए जाने के बाद जिस तरीके से सहयोगी दल के साथियों ने उनको समर्थन दिया है, ये जाहिर सी बात है कि 2024 के चुनाव में यह साफ करता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जिताने के लिए जो उनका लक्ष्य है 400 के पार, उसके लिए यह कुर्बानी सभी दल के नेताओं ने दी है। NDA की तरफ से जो तमाम सीटें दी गई है और जो NDA का लक्ष्य है 400 से अधिक सीटें जीतने का, उस लक्ष्य को निर्धारित किया गया है जीतने का, और इसे जीतने के लिए जो कुर्बानी दी गई है, कई साथियों ने अपनी एक दो सीटें कम की है। जेडीयू ने भी अपनी एक सीटें कम की है, तो बीजेपी 2019 में से जो जीती हुई सीटें थी उसे उन्हें भी कम करना पड़ा था और 2019 में भी कई सीटें बीजेपी को छोड़ना पड़ा था। फिर 24 में भी बीजेपी और जेडीयू ने अगर सीटें छोड़ी है, chirag paswan की पार्टी ने भी छोड़ी है, उपेंद्र कुशवाहा और जीतन राम मांझी ने भी छोड़ी है, तो यह बताता है कि आने वाले वक्त में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो लक्ष्य है उस लक्ष्य को पूरा करने के लिए ये कुर्बानी दी गई है। chirag paswan आगे कह रहे हैं कि बीजेपी ने अपनी सीटिंग पांच सीटें छोड़ी थी गठबंधन को मजबूत स्वरूप देने के लिए, और आज उससे भी मजबूत स्वरूप दिखाई दिया जब साथी उस वक्त गठबंधन में शामिल नहीं भी थे, वो भी आज हमारे साथ है। जो लक्ष्य प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हम लोगों को पूरा करने के लिए दिया है, उस लक्ष्य को हम जीतेंगे, उसे पूरा करेंगे। तो chirag paswan पांच सीटें मिलने के बाद काफी गदगद हैं। chirag paswan लोजपा के हिस्से में जो सीटें आई है उससे गदगद होकर nitishkumar को भी धन्यवाद दे रहे हैं।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.